Hello guys, stock market news में आप सभी का स्वागत है। आज है फिफ्टींथ ऑफ मई, बात करेंगे Biocon के बारे में। चूँकि कल की तारीख में यानी कि फोर्टीन्थ ऑफ मई को Biocon के नतीजे आए थे और नतीजों में हमने बढ़िया गिरावट देखी थी, यानी कि यहाँ पर आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि क्या इसमें ऐसी सिचुएशन बन सकती है कि आगे चलकर हमको काफ़ी अच्छी गिरावट देखने के लिए मिले। चूँकि Biocon के जो क्वार्टर फोर्थ मार्च के नतीजे हैं उनमें तकरीबन बयालीस प्रतिशत की यानी कि बयालीस परसेंट का डिक्लाइन है सीधे तौर पर प्रॉफिट में, यानी कि इन्होंने जो अपने प्रॉफिट दिखाए हैं क्वार्टर फोर्थ मार्च के लिए वो एक सौ तेईस करोड़ के रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नतीजे किस तरीके के यहाँ हमको देखने के लिए मिले हैं। चूँकि यहाँ आपके सामने क्वार्टर फोर्थ यानी कि मार्च दो हज़ार बीस ये देखिएगा नतीजे लगे हुए हैं इस क्वार्टर के, जिसको कंपेयर करेंगे हम पहले क्वार्टर थ्री से यानी कि दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से। चूँकि इनकी अगर नेट सेल्स की बात करी जाए, जहां पहले सत्रह सौ अड़तालीस करोड़ के लगभग थी, वो सीधे तौर पर घट के तकरीबन पंद्रह सौ इक्यासी करोड़ की हो चुकी है, यानी कि एक हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ इस क्वार्टर के लिए यानी कि क्वार्टर फोर्थ के लिए, जिसमें सीधे तौर पर साढ़े नौ प्रतिशत से ज़्यादा का डिक्लाइन है नेट सेल्स में। अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं, जहां पहले चार सौ चौवालीस करोड़ से ज़्यादा था, अब हमको तीन सौ अट्ठारह करोड़ से ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि सीधे तौर पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी गिरावट है। सीधे तौर पर कहा जाए तो अट्ठाईस प्रतिशत का डिक्लाइन है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। वहीं देखिए जो इनका नेट प्रॉफिट है उसमें देखिएगा जहां पहले दो सौ दो करोड़ से ज़्यादा का मुनाफा इन्होंने क्वार्टर थ्री में दिखाया था, क्वार्टर फोर्थ में घटकर एक सौ तेईस करोड़ से ज़्यादा हमको देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि यहाँ पर भी देखिएगा उनतीस प्रतिशत से ज़्यादा की गिरावट हमारे सामने है इस क्वार्टर में। अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करी जाती है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, जहां पहले पच्चीस पॉइंट इकतालीस के लगभग था, अब ये देखिएगा ये बीस पॉइंट पंद्रह के लगभग देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि मार्जिन घटे हैं और मार्जिन घटना कभी भी अच्छी बात नहीं होती किसी भी कंपनी के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ भी पचास पाँच प्रतिशत का डिक्लाइन है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। अब इसको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि कंपेयर करेंगे मार्च दो हज़ार बीस से मार्च दो हज़ार उन्नीस के क्वार्टर से, तो जहां पहले इनकी नेट सेल्स पंद्रह सौ अट्ठाईस करोड़ की थी, अब वहां पर देखिएगा एक हमको जंप जरूर देखने के लिए मिल रही है, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट सेल्स में इजाफा है, यानी कि पंद्रह सौ इक्यासी करोड़ का। तो सीधे तौर पर यहाँ आप देख सकते हैं कि net sales year on year basis पे जस्टिफाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं, जहां पहले चार सौ तीन करोड़ का था मार्च दो हज़ार उन्नीस में, वो देखिएगा घटकर तीन सौ अट्ठारह करोड़ से ज़्यादा हमको देखने के लिए मिल रहा है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पर भी एक नेगेटिविटी मौजूद है, यानी कि यहाँ पर भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कमी हमारे सामने निकल कर आई है। वहीं नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, जहां पहले मार्च दो हज़ार उन्नीस में ये देखिएगा दो सौ तेरह करोड़ से ज़्यादा देखने के लिए मिल रहा है इनका नेट प्रॉफिट, वो अब घटकर एक सौ तेईस करोड़ का हो चुका है, यानी कि सीधे तौर पर गिरावट है।
और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है पहले देखिएगा 26.36 के लगभग था। अगर आप उसको क्वार्टर थ्री से भी कंपेयर करेंगे और क्वार्टर फोर से भी कंपेयर करेंगे तो दोनों में आप एक चीज़ देख सकते हैं कि इनकी मार्जिन्स लगातार गिर रही हैं, जो अपने आप में अच्छी बात नहीं है। तो नतीजे जो हैं वो काफ़ी ख़राब हमको देखने के लिए मिले हैं। यहाँ पर चलते हैं और थोड़ी सी और इसको देखेंगे, क्योंकि देखिए ये एक फार्मा कंपनी है और इसके आर एन डी के जो एक्सपेंसेस हैं वो भी तकरीबन 36% के लगभग बढ़े हैं, जो हमको देखेगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 125 करोड़ के लगभग देखने के लिए मिल रहे हैं इस साल, जो पहले 92 करोड़ के लगभग थे, यानी कि यहाँ पे 36% का इजाफा है। और वहीं अगर हम बात करते हैं ईबीटा की, तो ईबीटा की बात करते हैं तो यहाँ पर तकरीबन 11% डाउन है, तकरीबन 382 करोड़ का हमको देखने के लिए मिल रहा है ईबीटा, जिसको कंपेयर करते हैं हम तो यहाँ पर देखिएगा 431 करोड़ के लगभग ये हमको पहले देखने के लिए मिला। अब देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा ईबीटा भी 11% के लगभग डाउन रहा है। वहीं हमारा जो ईबीटा मार्जिन्स हैं वो तकरीबन 500 बेसिस पॉइंट डाउन रहे हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, यानी कि ये 23% के लगभग हमको देखने के लिए मिल रहे हैं, जो पहले 28% थे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमारा ईबीटा भी किस तरीके से घटा है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ के नतीजे बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब इसका इम्पैक्ट आज की तारीख में क्या हुआ ज़रा उसको भी देखेंगे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक हाई हमारा बनता है तकरीबन कितना 338 का, यानी कि आप देख सकते हैं कि हम ओपनिंग होते हैं 325 के लगभग और हमारी प्रीवियस क्लोजिंग थी 335 की। तो हमारी एक गैप डाउन ओपनिंग हुई 325 पे, एक हाई बनाते हैं 338 का और एक लो बनाया हमने 320 का। ये अपने आप में एक सपोर्ट है जिसको मैं ऑप्शन, ऑप्शन चैन पर भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिएगा हमारी क्लोजिंग होती है 328 के लगभग, यानी कि प्रीवियस क्लोजिंग से नीचे जाकर हम क्लोज होते हैं, लेकिन अपनी ओपनिंग से ऊपर जाकर हम यहाँ पर क्लोज होते हुए नजर आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरीके की यहाँ नेगेटिविटी है। तकरीबन 3200 से ज़्यादा क्वांटिटी अभी भी बाइंग में लगी हुई है, ट्रेड हुई है क्वांटिटी 2 करोड़ 69 लाख से ज़्यादा, तकरीबन 69 लाख के लगभग क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर हुई है, यानी कि 25% से ज़्यादा क्वांटिटी डिलीवर हुई है ओवरऑल ट्रेड की। अब यहाँ पर फ्यूचर्स का जो प्राइस है उसमें गिरावट है और देखिएगा यहाँ पर हमारा जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है वो बढ़ रहा है, यानी कि यहाँ पर सीधे तौर पर हम ये कह सकते हैं कि शॉर्ट्स बिल्डअप हुए हैं। ऑप्शन चैन पर मैं आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस इसका एक बार दिखा देता हूं। तो यहाँ पर देखिएगा 320, यहाँ पर एक सपोर्ट मौजूद है क्योंकि यहाँ पर पुट राइटिंग 1 लाख से ज़्यादा होती हुई नजर आ रही है, जहाँ पर पहले से ही देखिएगा थ्री लाख सिक्सटी वन थाउजेंड के लगभग ओपन इंटरेस्ट है, यानी कि 320 टूटा तो कहीं ना कहीं आप समझिएगा कि फिर यहाँ पर गिरावट देखने के लिए मिलेगी। अब आप यहाँ पर एक चीज़ को देख सकते हैं कि हमारा जो ओपन इंटरेस्ट है कॉल्स में 320 की स्ट्राइक पर वो 1 लाख से ज़्यादा है, पर अभी 320 एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। वहीं देखिएगा 340 जो है वो एक रेजिस्टेंस है जहाँ पे ओपन इंटरेस्ट 4 लाख से ज़्यादा है और अभी भी अगर हम देखते हैं तो एक अनवाइंडिंग ज़रूर देखने के लिए मिली है, जहाँ पर देखिएगा आपको मैं सीधे तौर से बताना चाहूँगा कि आउट द मनी कॉन्ट्रैक्ट्स में जब भी आपको ये माइनस वैल्यू दिखाई पड़ती है जो जो कि एक लाख चालीस हज़ार के लगभग है, तो आप यहाँ पर इस चीज़ को समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो बेसिकली पुट बायर्स हैं, यानी कि जो कॉल बायर्स हैं वो निकल के गए हैं, यानी कि वो लोग जो यहाँ पर तेजी का रुख रखते हैं। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है इस चीज़ से, क्योंकि हमारा प्रीमियम घट रहा है और यहाँ पर हमारा चेंज इन ओपन इंटरेस्ट घट रहा है। इसका मतलब जिन्होंने यहाँ पर कॉल को बाय किया था, जो लोग ऐसी साइकोलॉजी रखते हैं कि ये 340 के ऊपर निकलेगा, वो लोगों ने अपनी पोजीशन यहाँ से काटी है। और अब आपको समझना यह है कि यहाँ पर आपको गिरावट ही देखने के लिए मिलेगी और वो क्या लेवल है ज़रा उसको समझने की कोशिश करते हैं टेक्निकल चार्ट पर। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए ये जो आपको टेक्निकल चार्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देखिए एक 315 का एक लेवल है, यानी कि देखिएगा ऑप्शन चैन पर अगर हम बात करते हैं तो डेफिनेटली देखिए यहाँ पर हम इस चीज़ को देखना होगा कि अभी हमारी जो एक ट्रेंड लाइन थी, जो कि एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन थी, यहाँ पर देखिएगा एक गिरावट के बाद ये जो हमारी सपोर्ट ट्रेंड लाइन थी उसको हमने यहाँ पर तोड़ा और उसके बाद से देखिएगा गिरावट ही देखने के लिए मिल रही है। आप इस कैंडल से बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि आपकी बायर्स की जो वनडे के चार्ट पर स्ट्रेंथ है वो 10 के नीचे आ चुकी है। और हमारा एमएसीडी भी देखेगा यहाँ पर एक सेल का सिग्नल पहले ही दे चुका है और हमको एक गिरावट देखने के लिए मिल रही है। तो यहाँ पर देखिएगा 315 का ये जो लेवल है उसको आप याद रखिए, अगर इंट्राडे में ये भी टूटता है तो डेफिनेटली फिर हमारी एक गिरावट शुरू होगी और लगभग फिर आपको एक बड़ी गिरावट देखने के लिए यहाँ पर मिल सकती है। इस चीज़ को आप यहाँ समझ के चल सकते हैं, क्योंकि 315 का लेवल यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। इस चीज़ को आप यहाँ देख सकते हैं, क्योंकि पहले देखिएगा यही एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, जिसको यहाँ से तोड़ने के बाद हमको कहीं ना कहीं एक तेज़ी दिखाई दी, लेकिन आगे चल के देखिएगा यहाँ पर नतीजे खराब आने वाले थे। डेफिनेटली पब्लिक डोमेन में ये बातें नहीं होती, लेकिन बड़े प्लेयर्स को ये सब चीज़ें पता होती हैं और अभी भी आपके पास काफ़ी मौका है इस चीज़ को समझने का कि अगर ये 315 तोड़ता है तो डेफिनेटली फिर एक बड़ी गिरावट के लिए आप यहाँ पे तैयार रह सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में शेयर करना मत भूलेगा। चलिए थैंक यू.